बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalam o Alikum. आज Blue Pan Kitchen में बन रही है tandoori chicken की recipe. इसके लिए ना तो हमें तंदूर चाहिए और ना ही ओवन की ज़रूरत है। ये क्विक सी रेसिपी आप बड़ी आसानी के साथ अपने घर में बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। अगर ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को दबाना मत भूलें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। तो इसके लिए डेढ़ किलो चिकन के पीसेस करवा लिए हैं। इसके ऊपर डीप से कट लगाए हैं ताकि मसाला चिकन के अंदर तक अच्छे से चला जाए और tandoori chicken जो है वो फ्लेवरफुल बने। अब एक बाउल में दस अदद लीमू का रस ऐड करेंगे। इससे चिकन में बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। फोर फाइव टेबल स्पून दही शामिल करेंगे। अब कुछ पाउडर मसाले भी ऐड कर लेते हैं। भुना कुटा धनिया टू टेबल स्पून, भुना कुटा ज़ीरा टू टेबल स्पून, सुरख लाल मिर्च डेढ़ टेबल स्पून, कुटी लाल मिर्च डेढ़ टेबल स्पून, हल्दी वन फोर टी स्पून, नमक डेढ़ टेबल स्पून, काली मिर्च वन टीस्पून, ज़रदा कलर दो पिंच के करीब और टू टेबल स्पून ही तंदूरी मसाला ऐड करेंगे। स्पाइसीज आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। टू टेबल स्पून कुटा हुआ लहसुन अदरक शामिल करके इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब चिकन का पीस लेकर इसके ऊपर अच्छे से मसाला लगाएंगे। अच्छे से रब करना है और कट्स के अंदर भी अच्छे से मसाला लगाना है और मसाला लगाकर इसे कम अज़ कम ओवरनाइट के लिए छोड़ देना है। अदरवाइज़ चार से पाँच घंटे तो लाजमी मैरिनेशन का टाइम होना चाहिए। मैंने चिकन को ओवरनाइट के लिए छोड़ दिया था, तो चलिए अब बना लेते हैं। एक पैन में टू टेबल स्पून ऑयल के ऐड करेंगे। इसे ब्रश की मदद से हर तरफ फैला देंगे। अब चिकन के पीसीस को पैन के अंदर अरेंज कर देंगे। आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं। अब मैरिनेशन का जो बचा हुआ पानी है इसे हम फेंकेंगे नहीं, बल्कि चिकन के ऊपर ही पोर कर देंगे और इसे कवर करके तकरीबन बीस मिनट तक पकने देंगे। चिकन को पकते हुए बीस मिनट हो गए हैं। देखिए कितना पानी रिलीज़ हुआ है। अब इसकी साइड चेंज कर लेंगे और फ्लेम को हाई करके इसका पानी खुश्क कर लेंगे। चिकन का पानी खुश्क हो गया है। फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर चिकन को पकाएंगे। देखिए कितना प्यारा कलर आया है। इसकी साइड चेंज कर देंगे और दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर मज़ीद पकाएंगे ताकि दूसरी साइड पर भी कलर आ जाए। अब एक कढ़ाई में सारे पीसेस को रख देंगे। इसके ऊपर फॉयल पेपर रखेंगे, उसके ऊपर कोयला रखेंगे जलता हुआ और वन टेबल स्पून ऑयल का ऐड करके इसे कवर करके दो से तीन मिनट तक छोड़ देंगे। इसके बाद हम इसे डिश आउट कर लेते हैं। लीजिए जी, हमारा क्विक, इजी और डिलीशियस सा tandoori chicken बनके तैयार है। आप भी बनाएं और एंजॉय करें। दुआओं में याद रखें। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह।